नमस्कार, Zero Se Genius Tak की एक और नए स्पेशल वीडियो Quiz test में आज आपसे पूछे जाएंगे gk के 20 इंपॉर्टेंट सेलेक्टेड सवालों को। तो आप इस वीडियो Quiz test को ध्यान से खेलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, निम्नलिखित में से सेल क्यों जाने जाते हैं? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय, जो शुरू होते हैं अब। सेल क्यों जाने जाते हैं? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, स्टील उत्पादन के लिए। क्वेश्चन नंबर 2, आजाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? ये सवाल हल्का में ना लीजिएगा क्योंकि ये सवाल हाल ही के एग्जाम में पूछा था। आजाद हिंद फौज की स्थापना सिंगापुर में हुआ था। राइट आंसर होगा option number B, Singapore. Question number 3, Godhra कांड डैश में लोगों को जलाए जाने के लिए प्रसिद्ध है। गोधरा कांड डैश में लोगों को जलाए जाने के लिए प्रसिद्ध है। सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, रेलगाड़ी में। क्वेश्चन नंबर 4, मानव सर्वप्रथम चंद्रमा पर कब उतरा और उस मानव का नाम आपको याद है? मानव सर्वप्रथम चंद्रमा पर कब उतरा? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 1969 ईस्वी में और उस मानव का नाम था Neil Armstrong. Question number 5, TB रोग के रोकथाम के लिए कौन सा टीका इस्तेमाल किया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बीसीजी का टीका लगाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 6, भारत भारती के लेखक कौन हैं? भारत भारती के लेखक कौन हैं? सही आंसर होगा option number D, Maithili Sharan Gupt. Question number 7, Bharat का पहला रसायन बंदरगाह कौन है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, दाहेज, जो कि गुजरात में स्थित है। Question number 8, Mother Teresa द्वारा स्थापित धर्म संघ क्या कहलाता है? सही आंसर होगा option number A, Missionaries of Charity. Question number 9, Nalanda विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे?
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कुमारगुप्त प्रथम। क्वेश्चन नंबर टेन, अकबर का जन्म कहाँ पर हुआ था? अकबर का जन्म कहाँ पर हुआ था? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अमरकोट में। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस पे वर्क करता है। धन्यवाद। आगे सवाल है, कर्नाटक का प्राचीन नाम क्या है? सही आंसर होगा option number B Mysore. Question number बारह, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सातवां। क्वेश्चन नंबर तेरह, कर्नाटक राज्य की उच्च न्यायालय कहाँ पर स्थित है? सही आंसर होगा option number A Bangalore. Question number चौदह, कौन व्यक्ति हाल ही में सीमा सड़क संगठन के नए महानिदेशक बने हैं? सवाल इंपॉर्टेंट है, एक बार फिर से सुन लीजिए। कौन व्यक्ति हाल ही में सीमा सड़क संगठन के नए महानिदेशक बने हैं? सही आंसर होगा option number C Rajiv Chaudhary. Question number पंद्रह, बुध ग्रह एक दिन, बुध ग्रह का एक दिन पृथ्वी ग्रह के कितने दिन के बराबर होते हैं? यहाँ आपको ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर देना होगा। जैसा क्वेश्चंस है उसके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आंसर देना होगा। ऐसा एग्जाम में भी आता है आपको कंफ्यूज करने के लिए। आपने पढ़ा होगा 88 डेज, 88 दिन, लेकिन आंसर यहाँ होगा ऑप्शन नंबर डी 90 दिन, क्योंकि ऑप्शन में यही दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 16, जलियांवाला बाग हत्याकांड के दोषी जनरल डायर की हत्या किसने की? उनके घर में जाकर गोली मारा था। सही आंसर होगा option number C Udham Singh ji 1940 में जनरल डायर की हत्या की थी। क्वेश्चन नंबर 17, आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है? आयकर किसके द्वारा लगाया जाता है?
सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, केंद्रीय सरकार के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अठारह, भारत की सबसे पुरानी अरावली पर्वतमाला किस श्रेणी की पर्वतमाला है? अरावली पर्वतमाला किस श्रेणी की पर्वतमाला है? ये राजस्थान में स्थित है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, अवशिष्ट श्रेणी की पर्वतमाला है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में कौन सी पर्वतमाला स्थित है? नर्मदा एवं ताप्ती नदी के बीच में कौन सी पर्वतमाला स्थित है? सही आंसर होगा option number D, Satpura. Question number बीस, डेंगू बुखार किसके काटने से फैलता है? ये सवाल पिछले वीडियो के क्यू फॉर यू में पूछे गए थे और बहुत लोगों ने आंसर दिया था एंडीज मच्छर, लेकिन आंसर होगा ए और बी दोनों, क्यूलेक्स क्यूलेक्स और एंडीज मच्छर दोनों के काटने से डेंगू बुखार फैलता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ई और बी दोनों, क्यूलेक्स। आपके लिए एक नया सवाल है, तीसरे अंपायर नियम के प्रथम शिकार कौन सा खिलाड़ी बने? यदि आप राइट आंसर बता सकते हैं तो सिंपली आपको कमेंट बॉक्स में जाना होगा, वहां पे लिखना होगा क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके अपने मित्रजनों में आप चाहे तो शेयर कर सकते हैं, और आपने इसके पिछले पार्ट को नहीं देखे हैं तो यहाँ स्क्रीन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। आप हमारे साथ रेगुलर जरूर रहिए, आप जो पढ़ाई करते हैं करिए, साथ में हमारे जो डेली एक वीडियो अपलोड होता है उसे देखेंगे तो आपका नॉलेज बढ़ेगा और यहाँ से भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मिलता हूँ फिर अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।